नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इस वीक की हमारी दूसरी मैथमेटिक्स की वर्कशीट हमारे सामने है। वर्कशीट नंबर है 135 यानी कि 135। इससे पहले भी वर्कशीट नापने के ऊपर थी और ये दूसरी वाली वर्कशीट भी नापने के ऊपर ही है। चलिए इसको पढ़ते हैं और देखते हैं आज हमें क्या करने को मिला है। आओ छोटी छोटी चीज़ों को नापें। आपकी तरह काजल ने भी नापडंडी के हिस्से करके उसका इस्तेमाल अलग अलग चीज़ें नापने के लिए किया था। काम करने के बाद उसने अपनी टीचर को मैसेज भेजकर बताया कि उसे यह काम करने में बहुत मज़ा आया। प्यारे बच्चों, क्या आपको भी मज़ा आया? काजल ने इस नापडंडी से छोटी छोटी चीज़ें भी नापी, जैसे कि पेंसिल। सामने के चित्र में दिखाया गया है कि काजल ने पेंसिल को किस तरह नापा है। पेंसिल की जो लंबाई है वह छह छोटे हिस्सों के बराबर है। देखते हैं इसको। हमने नापडंडी के दस बराबर हिस्से किए थे। पहला हिस्सा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां और दसवां हिस्सा। ये दस के दस हिस्से बराबर हैं। और पेंसिल की लंबाई नापने के लिए हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक की लंबाई नापी है। ये कितने हिस्से हो गए हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, यानी कि पेंसिल की लंबाई छह छोटे हिस्सों के बराबर आई। आगे बढ़ते हैं। क्या आप भी नीचे दी गई वस्तुओं को नापेंगे? यानी कि ये जो नीचे हमें वस्तुएं दी गई हैं, हमें इनको नापना है उसी नापडंडी से। जैसे पेंसिल की लंबाई हम क्या लिखेंगे? पेंसिल का नाप जो हम लिखेंगे छह छोटे हिस्से। ऐसे ही आप अपनी रबर यानी कि इरेजर को रख के नापेंगे कि कितने हिस्से आए हैं, वो आप नाप यहाँ लिखेंगे। हाथ की सबसे छोटी उंगली, हाथ की जो आपकी सबसे छोटी उंगली है उसको भी नापडंडी के साइड में रखकर आपको नापना है और यहाँ लिखना है कितने हिस्से के बराबर आया है। हाथ की सबसे बड़ी उंगली भी नापनी है और मोम का रंग लेना है, कोई भी एक वैक्स क्रेयॉन यानी कि जो मोमी रंग होते हैं आपके पास होंगे, उनमें से कोई भी एक रंग छांट कर आप उसका नाप करेंगे नापडंडी से और नाप यहाँ लिखेंगे। इसके अलावा और कौन सी चीज है? रिमोट की सेल। जो रिमोट में सेल डलते हैं हमें पता है, उसमें से सेल निकाल कर आप नाप डंडी से देख सकते हैं, नाप सकते हैं कि कितनी लंबाई है। साथ ही साथ कोई चाबी ले सकते हैं, उसकी नाप करके आप यहाँ लिखेंगे। चलिए प्रश्न देखते हैं। प्रश्न एक, आपकी सबसे बड़ी उंगली और सबसे छोटी उंगली की लंबाई में कितना अंतर है?
तो जो हाथ की आपकी सबसे बड़ी उंगली थी वह लंबाई जो आपने नाप के यहाँ लिखी है, और जो सबसे छोटी उंगली है ये वाली लंबाई जो आपने नाप के लिखी है, इन दोनों में अंतर निकालना है। यानी कि बड़ी उंगली की जो लंबाई है वो ज़्यादा होगी, छोटी उंगली की लंबाई कम होगी। आप इस लंबाई में से इस लंबाई को घटा देंगे, इसको घटाना है छोटे वाली लंबाई को, और जो उत्तर आपका आएगा वो इस प्रश्न का भी उत्तर होगा। प्रश्न दो देखते हैं। ऊपर दी गई तालिका में वस्तुओं में से सबसे लंबी वस्तु कौन सी है? यानी कि ये जो तालिका हमने देखी, इस तालिका में सबसे लंबी जो वस्तु है उसका नाम हमें लिखना है। सबसे लंबी वस्तु कौन होगी? जिसकी लंबाई सबसे ज्यादा आएगी। अब यहाँ हम नाप करके लिखेंगे कि किसका नाप कितना है। जो सबसे ज्यादा नंबर होगा, जो सबसे ज्यादा बड़ी संख्या है, वही उसके सामने हम नाम देखेंगे कि वो कौन सी चीज है, वही हमारा इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा। प्रश्न तीन देखते हैं। ऊपर दी गई तालिका में वस्तुओं में से सबसे छोटी वस्तु कौन सी है? ऐसे ही जो आपने नाप लिखे हैं, जो सबसे छोटी संख्या होगी उसके सामने वाली चीज को आप देखेंगे कौन सी वस्तु है, क्या वो चाबी है या वो रिमोट की सेल है, कौन सी वस्तु है। जिस भी वस्तु की लंबाई सबसे छोटी है उस वस्तु का नाम यहाँ पर लिखेंगे, उत्तर हो जाएगा हमारा। प्रश्न चार देखते हैं। आपके घर में सबसे छोटी वस्तु कौन सी है? उसका चित्र बनाइए और उसकी लंबाई नापडंडी की मदद से नापिए। अब आप सोचिए कि आपके घर में छोटी चीज जो आप सोच सकते हैं कि हाँ ये सबसे छोटी वस्तु है, उसका चित्र बनाइए और नापडंडी से उसको नापना भी है। ऐसे ही नापना है जैसे हमने यहाँ पेंसिल की लंबाई देखी, जैसे ये पेंसिल की लंबाई नापी थी, ऐसे ही सारी वस्तु को नाप कर लिखेंगे।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।